Hey guys, welcome to my channel that is Get It Clear. Guys, जैसे कि आपको पता है कि हमने कंप्यूटर में अपना सीपीयू वाला सेक्शन जो है वो पढ़ के ख़त्म कर दिया है। और दोस्तों मैंने उस वाले आपको सीपीयू को इतने अच्छे तरीके से पढ़ाया है कि उसमें से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसको अच्छे से कवर अप कर दोगे, ठीक है। दोस्तों आज जो है वो मैं आपके साथ कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यूज कवर अप करने वाली हूँ, जितने मैंने आपको स्टार्टिंग से पढ़ाए हैं और अभी तक। मैंने ये वाला वीडियो जो है वो स्पेशली उस चीज़ के लिए बनाया है क्योंकि दोस्तों भरोसा जो होता है वो सबसे ज़्यादा प्राइमरी चीज़ होती है, ठीक है। अगर आपको भरोसा ही नहीं होगा तो आप वीडियोस क्यों देखोगे मेरी, ठीक है। तो गाइस मैंने उसी चीज़ को प्रूव करने के लिए एक आपके लिए वीडियो बनाया है, ठीक है। और ये वाला जो ट्यूटोरियल है वो भी उसके रिगार्डिंग ही है। दोस्तों आज हम इसमें ये देखेंगे कि जो चीज़ें मैंने पढ़ाई हैं क्या वो एग्ज़ाम में पूछी जा रही हैं, ठीक है। दोस्तों मैं भी एक एस्पिरेंट हूँ और मुझे थोड़ा बहुत आइडिया अब हो गया है, थोड़ा क्या काफ़ी ज़्यादा आइडिया हो गया है कि पेपर जो है वो किस तरह का पूछा जाता है, ठीक है। आपने मेरा एक्सपीरियंस देखा होगा पीछे जो ए आई टी के मैंने बहुत सारे पेपर जो हैं वो निकाले हैं। और दोस्तों बिना एक्सपीरियंस या बिना नॉलेज के या बिना आपको किसी गाइडेंस के जो है वो चीज़ें नहीं हो सकती, ठीक है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें जो है वो मैंने अपने तैयारी के पीरियड्स में जो थी वो अपनी सीखी थी, बाकी चीज़, अ, लोगों से या खुद के एक्सपीरियंस से पेपर दे दे के। तो दोस्तों मैं उसी के बेसिस पे ही आपको जो है वो ट्यूटोरियल बनाती हूँ और मेरे एमसीक्यूज़ भी उसके रिगार्डिंग ही होते हैं। आप प्लीज़ उनको अच्छे तरीके से देखा कीजिए और आप जब आपको किसी भी एग्ज़ाम में मेरे पढ़ाए हुए एमसीक्यू आए तो आप काइंडली उस वीडियो के नीचे ज़रूर ज़रूर कमेंट करके बताइए कि मैम आपका पढ़ाया हुआ जो था वो पेपर में आया, ठीक है गाइस। तो मेरे को भी इस चीज़ से खुशी होगी और ये मेरे लिए भी एक फीडबैक होगा, आ रहे हैं पेपर में या नहीं आ रहे हैं। दोस्तों ये चीज़ तो मेरे लिए भी इम्पोर्टेंट है जिस तरह आपके लिए है, ठीक है गाइस। तो क्योंकि मैं, मेरा पढ़ाने का एक ही मोटिव है कि आपके जो स्टूडेंट्स हैं वो फाइनल सिलेक्शन ले लें, ठीक है गाइस। तो देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों ये वाले क्वेश्चन जो थे वो आपके असिस्टेंट स्टोर कीपर में पूछे गए हैं, आप वो वाला पेपर उठा के देख सकते हैं, ठीक है। अब मैंने एक ही पेपर से सारे के सारे क्वेश्चन उठाए हैं, मेरे पढ़ाए हुए क्वेश्चन जो है वो बाकी पेपर में भी आए हैं, ठीक है, बट मैंने ये वाला पेपर उठाया है आज। तो फ-, फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, what is the full form of E E PROM, ठीक है दोस्तों। तो इसकी फुल फॉर्म जो है वो है आपकी, मैंने यहाँ पर बताई है, electrical erasable and programmable read only memory. दोस्तों मैंने जब इसको मेमोरी आपका टॉपिक पढ़ाया था तो उसमें मैंने इतने अच्छे से आपको इसके बारे में बताया था, इसकी इमेज भी बताई थी और मैंने आपको ये भी बताया था कि आप इसमें डेटा कैसे इरेज कर सकते हो और डेटा को कितने टाइम इरेज कर सकते हैं, कितनी बार रिप्रोग्राम कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है वो मैंने उसमें आपको कवर अप कराई है। तो दोस्तों यही क्वेश्चन जो है यहाँ पर बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है और इससे डीप क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता तो भी आप उसको कवर अप कर लेते अगर आपने मेरा वो वाला ट्यूटोरियल देखा है, ठीक है।
नंबर वन क्वेश्चन आपका कवर अप हो गया। Number two, which electronics component is used in first generation computers. तो कौन सा था दोस्तों? ट्रांजिस्टर था, U L S I chips थे, वैक्यूम ट्यूब्स थे या एल एस आई चिप्स। दोस्तों तो आपका जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट यूज हुआ है फर्स्ट जनरेशन में, तो यहाँ पर देखो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि वैक्यूम ट्यूब्स जो है वो यहाँ पर यूज हुई हैं, तो आपने इस चीज़ का क्या रखना है, ध्यान रखना है, ठीक है। गाइस चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Analogue computer works on the supply of, बताइए दोस्तों कौन सी सप्लाई के ऊपर काम करता है? Physical strength, natural strength, magnetic strength या कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिक पल्स, ठीक है। दोस्तों ये आपका जो वर्क करता है वो करता है आपका कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिक पल्स के ऊपर, ठीक है। इस चीज़ का आपने ध्यान देना है। और मैंने ये भी बताया था कि ये मेजर करता है आपकी कंटिन्यूअस फिजिकल वैल्यू को। अगला क्वेश्चन आपको पेपर में ज़रूर ऐसा देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आपने देख यहाँ पर अच्छे से ध्यान रखना है कि ये कंटिन्यूअस फिजिकल वैल्यू को देता है। और फॉर एग्जांपल मैंने स्पीडोमीटर, थर्मोमीटर, एनालॉग क्लॉक जो है वो भी यहाँ पर लगाए हैं, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे आपको मेंशन किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, अ कंप्यूटर सिस्टम इंक्लूड्स, क्या इंक्लूड करता है guys computer system? Hardware, software, peripheral devices, all of this. तो गाइस जब मैंने आपका फर्स्ट ट्यूटोरियल बनाया था इसका, तो मैंने उसमें आपको बताया था कि आपका जो कंप्यूटर होता है उसमें आपके फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं, जो आपके हार्डवेयर होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं। और गाइस जो मैंने हार्डवेयर की आपसे बात की है, तो अगर हम जॉयस्टिक, माउस और कीबोर्ड को देखें तो ये आपके पेरिफेरल डिवाइसेस में भी आते हैं। जनरली मैं बात करूँ तो पेरिफेरल डिवाइसेस जो होते हैं वो आपके ऑक्सिलरी डिवाइसेस होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका प्राइमरी, दूसरा होता है सेकेंडरी और तीसरे होते हैं पेरिफेरल डिवाइसेस, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है कि ये वाली चीज़ें आपकी पेरिफेरल डिवाइसेस में भी आती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर बोल के रखा है Pascaline is also known as mechanical machine, division machine, adding machine या डिफरेंस मशीन। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जब इसका एमसीक्यूज बनाए थे तो मैंने यहाँ पर बोला था Pascaline is also known as adding machine. Guys अगर आपने उनको उस एमसीक्यूज को पढ़ा होता तो आपका ये वाला क्वेश्चन जो था वो डेफिनेटली करेक्ट होता, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which has the shortest access time. तो बताना है दोस्तों कि इन चारों में से सबसे शॉर्टेस्ट एक्सेस टाइम जो है वो किसका है? वर्चुअल मेमोरी का है, सेकेंडरी मेमोरी का है, कैशे मेमोरी का है, ऑल ऑफ this. Guys मैंने मेमोरी में आपको कैशे मेमोरी को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया है, ठीक है, इतने अच्छे तरीके से समझाया है कि कैशे मेमोरी से रिगार्डिंग अगर कोई भी क्वेश्चन घुमा के भी पूछेंगे तो आप उसको इजीली कवर अप कर लोगे, ठीक है। गाइस ये आपके सीपीयू के सबसे ज़्यादा नज़दीक होती है, ठीक है। अगर ये सबसे ज़्यादा नज़दीक है तो ऑब्वियस सी बात है सीपीयू इससे इसको इन्फॉर्मेशन जल्दी देगा और इससे इन्फॉर्मेशन भी क्या लेगा, जल्दी ले लेगा, ठीक है। गाइस इसमें जनरली हम उस, अ, प्रोग्राम्स को या उस चीज़ को स्टोर करके रखते हैं इन्फॉर्मेशन को जो आपका यूज़र जो है वो फ्रिक्वेंटली मांग रहा है, ठीक है। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा शॉर्टेस्ट एक्सेस टाइम जो होगा वो कैशे मेमोरी का होगा, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं सेवनटीन क्वेश्चन की। A digital computer is based on the principle of, कौन से प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है? Counting, multiplication, logic, measurement. Guys ये आपका जनरली कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है? काउंटिंग। जहाँ मैंने आपको डिजिटल कंप्यूटर पढ़ाया था, मैंने बोला भी था कि ये डिस्क्रीट वैल्यू देता है, जिसकी वजह से हमारे को क्या होता है, काउंटिंग करना जो है वो इजी हो जाता है। मैंने आपसे एक क्लास का एग्जाम्पल भी लिया था कि मैंने बताया था कि स्टूडेंट्स हैं आपके क्लास में, अगर उनकी काउंटिंग करनी है तो हम जो है वो ईजिली कर लेंगे, क्योंकि आपको डिस्क्रीट वैल्यू क्या देगा, निकाल के देगा आउटपुट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ऑल कंप्यूटर मस्ट हैव, क्या होना चाहिए? Operating system, an attached printer, a virus checking program, a word processing software. Guys आपके कंप्यूटर पे क्या होना चाहिए? ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, जो आपके विंडोज़ होते हैं, लाइनक्स, यूनिक्स जो होते हैं, ठीक है। अगर आपकी कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं है तो आपका ना ये चीज़ चलेगी, ना ये चलेगी, ना ये चलेगी, ठीक है। अगर ये है आपके कंप्यूटर पे, अगर आपके कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आपके सब कुछ चीज़ें चलेंगी, ठीक है। तो मस्ट हैव क्या है यहाँ पर? ऑपरेटिंग सिस्टम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। First super computer developed in India is, भाई कौन सा है? शिवा है, परम है, आर्यभट्ट है या बुद्धा है? गाइस ये है आपका परम। मैंने बताया था कि इंडिया का जो फर्स्ट सुपर कंप्यूटर जो डेवलप किया है इंडिया ने, वो है आपका परम, ठीक है। परम की जो सीरीज है वो आपके इंडिया में ही डेवलप हुई है और वो सुपर कंप्यूटर की है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने प्रोफेसर भी बताए थे विजय भाटकर जी, जिन्होंने इंडिया फर्स्ट सुपर कंप्यूटर बनाया है परम 8000 इन 1990। यहाँ पर मैंने इमेज भी आपको मेंशन की थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The first computers were programmed using assembly language, machine language, source code या स्पेगेटी कोड। तो बताइए यहाँ पर क्या यूज किया था गाइस? यहाँ पर यूज किया था आपका सबसे पहले कंप्यूटर्स ने मशीन लैंग्वेज को यूज किया था। आपको पता है कि कंप्यूटर हमारा मशीन लैंग्वेज ही समझता है, चाहे आप हाई फाई लैंग्वेज लिख लो, वो कन्वर्ट करके कहाँ जाएगी, मशीन लैंग्वेज में, और फिर वहाँ से आपको क्या मिलेगा, फाइनल आउटपुट मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all the computation are really performed by monitor, hard disk, keyboard, CPU. भाई किसके द्वारा होती है सारी की सारी कंप्यूटेशन? गाइस सारी की सारी कंप्यूटेशन जो होती है वो आपकी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर ही होती है, जहां आपका कंट्रोल यूनिट होता है, मेमोरी यूनिट होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, ठीक है। गाइस अगर यहाँ पर मॉनिटर, हार्ड डिस्क की जगह मैं या यहाँ पर सीपीयू की जगह मैं कंट्रोल यूनिट डाल दूँ, मेमोरी यूनिट डाल दूँ तो और लॉजिक यूनिट डाल दूँ, तो आप इसका आंसर क्या करोगे गाइस? उस केस में इसका आंसर जो हो जाएगा वो कंट्रोल यूनिट हो जाएगा, क्योंकि कंट्रोल यूनिट ही होता है जो आपके मेमोरी को बताता है, इनपुट आउटपुट को जनरली बताता है कि हमें अ, किस तरह की इंस्ट्रक्शन को कैसे फॉलो करना है और कैसे वहाँ पर चीज़ों को परफॉर्म करना है। कंट्रोल यूनिट का ही सारा का सारा वहाँ पर फंडा चलता है, ठीक है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What does an operating system do? Operating system क्या करता है? Memory management, file management, application management, all of this. Guys ये आपका जो है वो सारी की सारी चीज़ों को परफॉर्म करता है, चाहे वो मेमोरी मैनेजमेंट है, फाइल मैनेजमेंट, एप्लीकेशन मैनेजमेंट, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पर लिख के बोल के रखा है, system software operates directly on hardware devices of a computer, it provides a platform to run an application and it provides and support user functionality. तो ये आपको पता है कि फंक्शनैलिटी बहुत ही ज़्यादा वाइड होती है, चाहे वो आपकी फाइल मैनेजमेंट के, के रिगार्डिंग हो, चाहे वो आपके मेमोरी मैनेजमेंट के रिगार्डिंग हो, किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग हो, तो यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम का ये सारा का सारा काम होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The computers processor consist of which parts? Guys यहाँ पर जनरली जो आपका कंप्यूटर्स का प्रोसेसर होता है वो आपको पता है कि प्रोसेसिंग यूनिट क्या है, control unit, memory unit, arithmetic logic unit. तो यहाँ पर जो इसका आंसर बनेगा वो बनेगा control unit and arithmetic logic unit, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इस बात का खासा ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A high speed device used in CPU for temporary storage during processing is called. क्या बोलेंगे? रजिस्टर बोलेंगे, बस बोलेंगे, डेटा बस बोलेंगे या ऑल ऑफ दीज बोलेंगे? गाइस हाई स्पीड जो होती है आपकी, ठीक है, जो हाई जो हाई स्पीड डिवाइस का यूज करता है सीपीयू टेम्परेरी स्टोरेज के लिए, वो दोस्तों आपका रजिस्टर मेमोरी होती है। यहाँ पर रजिस्टर हुआ, इसको भी मैंने आपको बहुत ही अच्छे बढ़िया तरीके से समझाया था कि जो रजिस्टर मेमोरी होती है आपकी स्मॉलेस्ट एंड फास्टेस्ट मेमोरी होती है कंप्यूटर में। ये आपका मेन मेमोरी का पार्ट नहीं होता है, बट ये लोकेटेड होता है आपका सीपीयू में, ठीक है। जो क्या करता है आपका स्मॉलेस्ट डेटा को होल्ड करके रखता है। जनरली ये टेम्परेरी होल्ड करके रखता है डेटा को, ठीक है, उस डेटा को होल्ड करके रखेगा जिसको यूजुअली फ्रिक्वेंटली पूछे। Which is the objective of operating system? Operating system का क्या ऑब्जेक्टिव है? Scan the system, provide and connectivity, managing the system hardware, all of these. Guys आपका जो है ऑपरेटिंग सिस्टम का ये सारे के सारे काम होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, ये सारे के सारे काम जो होते हैं वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, परफॉर्म करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an inverter is also called which gate? कौन से गेट को है ना, एक इन्वर्टर कौन सा गेट भी कहलाता है? Not gate, or gate, and gate या नैंड गेट? गाइज ये मैंने आपको अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट में समझाया है और बहुत अच्छे तरीके से बार बार पढ़ाया है, दस बार पढ़ाया था कि आपका जो नॉट गेट होता है उसको क्या बोलते हैं, सिंपली एन इन्वर्टर भी बोलते हैं। जब मैंने इसका ट्रुथ टेबल आपको करवाया था तो वहां पर मैंने को दस बार ये चीज बोली थी और देखो ये आपको पेपर में भी आ गई है, ठीक है। An inverter is also called which gate, that is not gate. इस चीज का आपने ध्यान रखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the main memory hold data and program temporarily, permanently, only once, none of these.
गाइस ये देखिए आप यहाँ पर मैंने पढ़ाया है आपको प्राइमरी मेमोरी और मेन मेमोरी होल्ड करती है only those data and instruction on which computer is currently working. तो इसकी लिमिटेड कैपेसिटी होता है एंड डेटा लॉस्ट जो होता है इसमें हो जाता है अगर पावर का स्विच ऑफ होता है। तो मतलब डेटा लॉस्ट हुआ तो ये क्या करता है, टेम्परेरीली क्या करके रखता है, होल्ड करके रखता है। तो इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना था। गाइस देख लो मैंने अभी तक आपसे इतना ही सिलेबस जो है वो कवर अप करवाया है और आप देख सकते हो कि 15 से 20 क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिल गए हैं पेपर में। और गाइस जो सी के ट्यूटोरियल हमने अभी करवाए हैं ऑलमोस्ट आपकी सी जो है वो पूरी हो गई है। अगर आपके सी के 15 क्वेश्चन आते हैं तो मैं बोल सकती हूँ कि 15 में से 14 तो आप कर ही लोगे, 15 में से 15 भी कर सकते हो, ठीक है। बट मैं इतनी श्योरिटी देती हूँ कि आप 15 में से 14 क्वेश्चन जो है वो तो उनको अच्छे से ही करके आओगे। तो आपने उन ट्यूटोरियल को बहुत अच्छे से देखना है गाइस, क्योंकि आपने उन स्टूडेंट्स के साथ कम्पीट करना है जो आपके, अ, ग्रेजुएशन की डिग्री जो है जिनकी कंप्यूटर फील्ड से रिलेटेड है, ठीक है। गाइस अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day.